दोस्तों नमस्कार और बुड़ीवनिंग एक बार फिर से मैं हाजर हूँ आपके सेवा में एक नए प्रोग्राम के साथ मैं बात करने जा रहा हूं आपसे एक घटना की जो हुई बहस्पतिवार को श्राम को बहस्पतिवार श्राम थरस्डे यानि की उस दन मुलाकात हुई जो डोनार्ड ब्लूम है यानि डोनार्ड ब्लूम अमेरिका के राजदूत पाकिस्तान के अंदर उनकी मुलाकात हुई जुम्रात की यानि थरस्डे के शाम इशागदार के साथ जो की विदेश मंत्री है पाकिस्तान के इशागदार के साथ में उनकी मुलाकात हुई और य उन्होंने अपने इन जनाब को बताया एक एक information दी और information ये दी कि कुछ company चार company तीन चाइना की और एक बेलरूस की और इन चारों कंपनियों पर अमरीका बैन लगा रहा है ये बैन लग रहा है और ये बैन जो है ये जो अनौन्स हुआ है को एक particular reason से बैन किया गया है क्यों बैन किया गया है क्योंकि ये चारों कंपनिया पाकिस्तान के ballistic missile program को help कर रही थी अब होता क्या है जब इवे company या जो है बैन होती है इसके माइन यह होते हैं कि अमेरिका में इनकी जो भी properties होती है इनकी जो भी assets होते हैं वो सबके सब seize हो जाते हैं under American government control हो जाते हैं और जाहर है उसके उपर फिर आप जा सकते हैं जाहर अपील कर सकते हैं कोड जा सकते हैं whatever but then basically कोई लंबर चाड़ा उसके होता नहीं वो company बैसिकली चारो बैन की जा चुकी है तो हम इस पर जो बात की गई कामरान यूसुफ के द्वारा पाकिस्तान में एक senior journalist है capital tv में तो हम अब अब जेरा सुनते हैं उनकी कहानी उनहीं के मूझ से और फिर हम की उस पर चर्चा ज़िदारी रखेंगे एक बार फिर से मैं आपको बता दूँ कि यह मामला है उन चार कंपनियों का तीन चाइना की और एक बार रूस की जिस पर अमेरिका ने बैन लगा दिया है मिल्साइल टक्नालोजी पाकिस्तान को बेचने या उनकी सपोर्ट करने के लिहाज से तो हम चलते हैं कामरा नियूसुफ की तरह तरफ और देखते हैं कि उनका क्या कहना है इस बारे में अमरीका का जो एक फैसला था उस से पाकिस्तान को आगा करना था जिसका ब्राहरास पाकिस्तान की सिक्यूरिटी और सलामती पर असर पड़ना था लेकिन रिचस्प आजिए है कि जो प्रेस प्रेस जारी हुई अमेरिकन एमबेसी की तरफ उस मुलाकात के बाद उसमें जो जिकर किया गया एक जो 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 स्टेटमन्ट है ख्याल किया एक अहम जो स्टेटमन्ट एट्रिब्यूट की गई अमरीकी से वो ये थी कि अमरीका पाकिस्तान की सिक्यूरिटी और सलामती को टॉप समझता है इंट्रिस्ट टॉप प्रायॉरिटी समझता है ये अमेरिका ने उस स्टेटमन्ट में कहा और हलाकि ये जो ड्रमा हो रहा है यानि कि मिजाईल टेक्नाजी की सपोर्ट में जो ये चार कम्पनियां काम कर रही थी उन पर ये बैन की बात आ रही थी तो दोनों का वो ऐलान करने वाले हैं उस से पाकिस्तान की सिक्यूरिटी और सलामती के उपर असर पर सकता है और इसलिए शायद पाकिस्तान को अश्यूर करने के लिए कि जी उनका हर्गिस ये मतलब नहीं है कि जो भी वो फैसला करेंगे उससे पाकिस्तान की सिक्यूरिटी और सलामत जो है वो compromise हो लेकिन जाहर है कि जो कहते हैं कि actions speak louder than words तो रात गए वाशिंटन से बड़ा फैसला वो सामने आ गया जिसके बारे में दो रोज पहले पाकिस्तान को अगा कर दिया गया था अमरीकी खूमत की जानिब से और वो फैसला ये है कि अमरीकी जो दफ्तरे खारजा है उ जिसमें चार कंपनियां तीन चाइनीज और एक बेलरूस की कंपनी है जिन पर ये इल्जाम लगाया गया है कि वो पाकिस्तान का जो मिजाइल प्रोग्राम है उसको परवान चड़ाने में या फरोग दिने में पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं और उसकी बनियात पर इन चार और एक बेलरूस अगर उनके वहां पर लोकल पार्टनर्स हैं या जो भी उनके एसेट्स अमेरिका के अंदर हैं तो वो अब फ्रीज हो जाएंगे और उस कंपनी को चलाने वाले जिन लोगों को आइडेंटिफाई किया गया है उनकी भी अमरीका आने पर पाबंदी होगी अब जो अमरीका ने इसकी वजुहात बयान की हैं उन्होंने यही कहा है कि ये पाबंदिया जो लगाई गई हैं ये कोशिश है कि दुनिया में जो वैपन्स अफ मैस डिस्ट्रक्शन है उसको उसके फैलाओं को रोका जाए और इन चार कंपनियों पर उनके बकॉल ऐसे जो कंपोनेंट्स वो फरहम कर रहे थे अब ये एक सिर्फ दोस्तों यहां मैं आपको रोक कर अंडरलाइन करना चाहूंगा एक बात जिसको की कामरान यूसुफ आगे जाकर अमेरिका की दोगली पॉलिसी या कंट्राडिक्टरी पॉलिसी बताने ही कोशिश करेंगे सच क्य मुलकों को नुकसान आगा जिनकी पाकिस्तान से नहीं बनती है, इंद्वस्तान में तो आप यह जीरा देखिए कि ऐसे में अपशिए प्रउक्टीब स्टप ले रहा है जहांपर वह इन लोगों को बैं कर रहा है कि यह इन लोगों पर ट्रस् नहीं किया जासता, इनके पा और इनके पास जो missiles मौझूद है वो लगबग हिंदुसान के हरकोने में पहुँच सकती है इतनी range है उनकी लेकिन दुनिया के लिए ये बहुत बड़ा खत्रा है ये लोग और इसी लिए आप ये पाएंगे कि इन पर इस किसमी की रोक लगाई जा रही है ताकि इनकी cruise missiles जो है कि जहां पर वो दुनिया के लिए खत्रा बन जाए अब आप ज़रा सुखिए आज की तारीफ में ये कौन जानता है कि जो इनका current program है वो कहां तक महचा हुआ है तो लेड़ा सी बैर वी रीचिंग विद दिस बट आगे आपकी इस विलोग में जो कमेंटरी आईगी जो काम कि इन सबसे पहले मैं इसकी जो तफसीलात हैं वो आप इसाथ शेयर करना चाहूंगा कि जो एक चार्शीट भी उन्होंने या आप कहे लें के साथ जारी की है इन चारों कंपनियों के हवाले से के इन पर बनियारी तोर पर क्या इल्जाम है और क्यूं इन पर पाबंदी जो लॉंग रेंज बैलिस्टिक मेजायल प्रोग्रेम में इस्तमाल होती है पाकस्तान के इस कंपनी पर ये इल्जाम है कि उन्होंने ये पाकस्तान को फरहम किया है जिसे पाकस्तान कर जो बैलिस्टिक मेजायल प्रोग्रेम है उसको आगे बढ़ाने में मदद मिलती है और और इसके साथ पिर जो अनों ने फिर तीन चायनीस की सी हैं ऊसमेन उन्हों ने जिकर किया उर जो ही जो जो टीन कंपनीज है उन्हें उन्हों पर भी ये औसामह odds एकज्ज्य इस उन्होंने काई रहुत हैं जो इन्डे मजायल बनाने के रहे हैं और बजहर prevented कंपनियां होती हैं और जो मुख्तलिफ एकुप्मेंट प्रोबाइड करती हैं जो मुल्टी परपस होता है किसी और इंडस्ट्री में इस्तमाल हो सकता है लेकिन बकॉल अमरीका के स्टेट डिपार्टमेंट की दरफ से जो बयान जारी हुआ है वो बन्यारी तोर पर पाकिस् हैं उनके जो असासे हैं वो तमाम मुझमित कर दिया जाएंगे तो एक अहाम स्टेटमेंट एक तरफ अगर आप अमरीकी सफीर के उस बयान को देखें कि अमरीका पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सलामती को टॉप प्रायोरिटी समझता है लेकिन उसके दोर रौज बाद इस जो प्रटेक्टिव एक किसम से अपना स्टेप ले रहे हैं कि वहीं बैलेस्टिक मिजाईज अब चरह सोचिए एक मुल्क जिसके पास आप कहने की चीज़ों के मुश्किल हो रही है आपका अकाउंट आप सारी समझ रहा है आपका एक्स्टेनल डेट इतना है कि आपको पि चेहर हैं बैलिस्टिक मिजाईज अब जब करना कीजिए कि यह कैसा माइंट सेट है और पाकिस्तान जब से बना है पहले दिन से लेकर आज तक किसी भी तरफ से किसी भी पडोशी से एक दिन के लिए भी पाकिस्तान को खत्रा नहीं हुआ है अपने आपको खुद उन्हें स इस अधार नहीं देते हैं वो यह है कि इसी अफ़र्ट में दरसल पाकिस्तान की तमाम आवाम का बेडागर्क हुआ है क्योंकि न तो वह पैसा जो मिलिटरी खा रही है न तो वह पैसा हिमन रिसोंस पर लग पाया ना कि लोगों की लाइफ बहतर हो पाती लोगों की क्वैल तो वो चंद्रयान को लिए परेशान था चंद्रयान के अजूर तो यह सारे पाकिस्तानी बोलते रहे हैं लेकिन अपना घर नहीं देख रहे हैं कि जहां पर सब कुछ मिलिटरी खा रही है यह नहीं है कि उससे बचकर अपनी पब्लिक पर कुछ लगाए मेरा कंसर्र नहीं है मेरी बाला से आप लगाए ना लगाए लेकिन फिर रोई यह मत जागा अगर और लोगा पे किसी किसम भी को लगाते हैं तो दोहरा मैयर उनका नहीं है दोगला मैयर आपका है आगे देखें है जो हमारा एक ड tying है को पता है कि एक हिस्टारइक जो हुश्टिलिटी है हमारी बारत के साथ और भारत की ही वजह से वह पाक्सितान का निग्लिर रोगराम हो पाकिस्टान की जो केंवेंशनल जो विस जड़ी वह है और इसी वह एक आपर क्या ने पाकिस्तान पर आटक किया पहिए वारत ने एक आदमी भेजा उनकी तरफ को आप झाल सोचे कि ये क्या बाते हैं कि भारत से कॉन तरक कून को चोछ कर रहा था आप मतलब महां से लेकर 65 लीजिए, 71 लीजिए, 99 लीजिए, कब है जब आप नहीं आए, हमेशा हम लहीं इस बात आप कर रहे होते हैं, हजूर में कर रहे होते हैं, और फिर पिटते हैं, और आपको फिर लगता है कि ओहो, हम conventional बावर में पिट गए, अब nuclear हम हो जाएंगे, nuclear ह आपकी फॉज ने उस उस पिक्चर को इन्हें मी पिक्चर को बना के भारत की बेचा है, उसके बल पर खाया है, उन्होंने. जो जदीद अगर आप कहते हैं, उसमें जो आपका मिजाइल जो टेक्नोलोजी है, वो एक बड़ा कलीदी किरदार अदा करती है, और पाकिस्तान के लिए इसलिए ये एक अच्छी खबर नहीं है, और शो करता है कि अमरीका का एक दोरा मेहार है, कि पाकिस्तान के एक तरफ हो कहते हैं कि सिकेरिटी और सलामती का उनको एहसास है, बाट अट पाकिस्तान का जो मिजाइल प्रोग्राम है, उस पर इस तरह की पाबंदियां आयत कर रहे हैं, और दूसरी तरफ अगर आप देखें, भारत उनके साथ अब उनके एक स्ट्रेटीजिक तालोगात हैं, कि उ अगर आपका पड़ोशी दरहसल लगाई करता ही नहीं किसी से, और आज से नहीं, पांस-पांच हजार साल से नहीं लड़ाई कर रहा किसी से, तो फिर आपकी परिशानी क्या है, मतलब फुजूल का ड्रामा, फुजूल का नाटक, फुजूल का नर्रेटिव, एं दस इस व किया है, so that you can go on that track, जिसमें, जो आर्मी चाहती है, that is it, और सारी मसीब्तों की जड़ वहीं से भी हुई है, आप कभी भी देखिए इस सीज को, आगे देखिए क्या आगे नहीं साब, आपकोर्स, चाइना को काउंटर करना, तो उसके लिए उनके साथ, उनके सीरीज अफ, आगे कटाइन, जिसमें हर तरह की जो ॐ भारत को पर्वाइट कर रहे हैं और पाकिस्तान का खचा यह है, कि अब भारत की जो डिफेंस किपडिटी है, अगर वो बेतर होगी, बेशक जो चीन का, जो अमरीका का असल परपस, भारत के डिफेंस को बेटर करना, चीन को काउ बढ़बढ़ होती है पाकिस्तान और भारत के दर्मियान तो जो एकुपमेंट भारत ने प्रोवाइड किया है भारत को प्रोवाइड किया है अपरीका ने पो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तमाल नहीं हो गाए तो इसलिए दो दिन पहले कमर चीमा एक और पॉड़ीजी वह कि हम आतंकवाद के अलावा किसी मुल्क पर हमला नहीं करेंगे अब 16 की जरीए लेकिन ठीक है अगर वो अमेरिका से अगर भारत की तरफ से कोई जहाँ आया चाहिब वह बिन दन करता है किसी का तो हम तो चलाएंगे यानि फिर आप agreement के हम कोई value नहीं करेंगे तो this is the major project क्यों आपके agreement पर आपके words पर आपके किसी जो भी आप किसी बात के लिए agree करते हैं उस पर किसी को दुनिया में एकीन तो बचा ही नहीं क्योंकि आपके actions just like he said actions speak louder than the words to whatever words you had have all gone down the drain because आपने जो किया है वह measures कर रहा है ना कि आपके words आपके words तो को माया नहीं दें रिखते है you यार अक्बर बुगती को आप नीचे क्या के के बुलते थे पहाड से, या खान अफ कराद को क्या के के बुलते थे, कुरान का वास्ता देखे, और फरुर्णियों काप्चर करते थे, आखन मारते भी थे. अगर अमरीका और भारत की डिफेंस जो और स्ट्रीजिक जो अपनी पार्टनर्शिप है वो बढ़ेगी तो पाकिस्तान की मजबूरी है कि उनको भी अपने जो डिफेंस जो डिफेंसेज हैं या जो बाकी इस तरह की मौमलात हैं उनको हर सूरत में बेहतर करना होगा तो इसलिए एक तरफ जो अमरीका है वो भारत के डिफेंस को मजबूत कर रह रहा है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के उपर इस तरह की पाबनिया लगा रहा है कि पाकिस्तान का जो डिफाई निजाम है वो उस तरीके से मजबूत ना हो सके जो के पाकिस्तानी हुकाम का कहना है और उसमें एक और जो दिल्चस पहलू है एक तो अमरीका और चीन की आप पर भी कंपनी पर इल्जाम लगाया गया बेलरूस अब इसमें जो कनेक्शन आप देखें कि बन्यारी तोर पर चीन और रूस को भी इसमें टार्गिट किया गया है क्योंकि बेलरूस और जो रशिया है आप उसमें बहुत वो प्लोज एलाएं हैं तो एक लिहाद से जो अमरी का असलाफ रहाम करता है इवन अभी भी ये डिबेट अमरीका के अंदर हो रही है जो बिलियन्स अब डॉलर्स की जो एड पैकेज जो इस वक यूएस कॉंक्रस से मनजूरी के लिए तैयार है जिसमें बिलियन्स अब डॉलर्स नोंने देने हैं यूक्रेन को उसके साथ उन पाकस्तान की सिक्यूरिटी उनके लिए अजीज है लेकिन पर इस तरह के एकदमात पर गया इस तरह की पाबंदियां पाकस्तान की उपर आयद कर रहे हैं अब इसमें जो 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 याद कीजे एटीज किया जा रहे था तालिवान मना जा रहे थे क्या भारत को कुछ मिल रहा था क्या भारत को हत्यार मिल रहे थे क्या अमेरिका भारत को को सपोर्ट कर रहा था यह तब कहा थे तब तो आपको दोहरे में रहे आदनी आ रहे गया हमें सारा कुछ मिल रहा है भारत को कुछ नहीं मिल रहा है और यह कि हम भारत के मुकाबले में कहीं जए जदा मिलबूत आर्मी लेकर खड़े पॉर्स लेकर खड़े W जब तक minority, majority के पर राज कर रही थी, सब ठीक था, और अचानक जब खुद को किसी के नीचे आना पड़ा, तो पतला रेने पेपर होने लगी, तब उनको मुल्क में लग चाहिए, तो हिंदू और मुसलमान तो एक साथ रही नहीं सकते, दुनिया और के नाटक शुरू हो गए है, ति जो चाहिए, तो इसमें फैस पत्ताबोल, करद बेसे हैं, यह की अका बसलार कमंगे होगें, यह वह था, यह झाल करता रहा है कि जो पाकिस्तान का मिजाइल प्रोग्राम है यह बैलिस्टिक और यह चीज़ यह इन्दिजनिस है यह निकि होम इड है और इसमें कोई चीन यह जो बाकी गुमालक जो अमरीका इल्जाम लगा रहा है उसके हवाले से उनका कोई किरदार नहीं यह लेकिन यह तो दुनिया जानती है अमेरिकांस ने जब वो अब हेलिकाप्टर लेकार आए थे असाम बेलाडन के लिए और एक हेलिकाप्टर आपको याद होगा क्रैश हुआ था वहाँ पर उस हेलिकाप्टर को भी उन्होंने जाने से पहले बॉम से उड़ानी गुश की थी राइट और उस क्रैश साइट पर सबसे पहले कौन आए थे चाइनीज तो आप पर ट्रस कौन करेगा दोहरा मेहर किसका है दोगला कौन है तुम लोगों न भाई तुमने अवेरिकेस की भी नियर है जिससे 35 बिलियन डॉलर लेके बैट गये उसको भी तुमने कुछ नहीं और बाकाइदा बाकाइदा हमीद गुल टीवे वैठके हमीद गुल क्लेम करता रहा है कि देखो हमने CIE को वेकूब बना दिया हमने निसे पैसे ही मार लिये और उस हमने उसामिलान को भी शेपा लिया कितने साल तक 10 साल तक मदा आ गया this is what you were doing your people were doing और तुम दूसरों को द कि आ पाकिस्तान के दिपाई निजाम में वह पर्विख्यक्नालजी हो वह बाकी सला एक से लहयत में चीन का इगा बड़ा क्रिटिकल रॉल और चींदा कहीं प्रिण ग्रेटot लड़ाया तुम शुरू करते हो आतंकवादी तुम बनाते हो टैर्रिस तुम भेजते हो और खत्रा इनके लिए हो रहा है इस से बढ़िया विक्टिम काड़ावी कि दुनिया में दिर्खा है कि वो शक्स या वो टीम या वो मुल्क जो खुद टैर्रिस बनाता हो तालिबान आईएस बनाता हो अभी भी आपने उसन देखा था वो बहुत बलोच क्या कह रहा था आपको कि आईएस की तमाम लीडर्शिप दाइश की तमाम लीडर्शिप अमेरिका में बैठी हुई है उसको आईएस आईएस ने पने एड़े देकर च्पाया हो है सेफ हाउसे में बता अगर तो रीजिन के अंदर यह थ्रेट खतम हो जाए तो फिर पाकिस्तान क्यूं इस तरह का जो जो असलाह है या इस तरह की जो डिफाई सलायते हैं उसके उपर इतना पैसा खर्च करेगा तो इसलिए यह एक इंपॉर्टन डिवल्प्मेंट यह एक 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 आप आप्ड़ मौके के उपर अपर आप मज़ा जाए तुमकों को तुम्हार अंदर गजाए जा रहा है पॉर्टन डिवल्प्मेंट है एक एक एसे मौके के उपर कि जब खिदे में जाइरा है कि sip syd आप आप मेड़ा जाए नहीं है पिर इसी तरह के एक फैसला दिसमबर दोज़र एकीस में भी किया गया था अगेन उसमें एक चाइनीज कमपनी को उन्होंने बैन किया था उस पर पाबंदी आयद की थी अमरीका ने और सिमलर इल्जाम था कि पाकिस्तान के ये जो मिजाल प्रोग्राम है उसमें उनकी मदद क कर रहे हैं और अमरीका के हमदाद दिया अभी एक लॉन में तो पहला है है इन से जब पूछो बेटा सीटो सेंटर में तुम्हारा रोली गया था अधर दिन कि तुम्हें कम्मिनिसम के खिलाफ लेने के लिए जो कहा गया था तुम उस ग्रूप में जाकर घुज गए थे इ अधर वाइज जाके किसी इंफियर की किताब पढ़ लो वह आपको बताएगी कि सीटो सेंटर में तुमने क्या सीखा था और उन टेक्निक्स को तुमने कैसे कश्मिर में इस्तेमाल किया है बाद में तो दरसल तुमने तो हर जगए चोरी की है हर जगए तुमने ऐसी चाने चबन निचाप मतलत आप चराद देखिए सिक्रिटी का गाना गावी कौन रहा है वो जो दुनिया में किसी भी मुल्क को इनसीक्यूर बनाता है मुंबई किसने कर रहा था वही हाफिस साहिद किसकी पैदाईश है मसूद अग्षा किसके हैं गुम रहा है यह जिस 20-22 इसको रहा है कि अन्नोन गुमेंन ने मार दिये वो किसके मिल्क हो तुम्हारी मिल्क गुमरे थे ना और तुम खुद को क्या कहते हैं को वो जियाद कर रहे थे तो मतलब फिर इनसीक्रिटी कहा गुमरी तुमारे मिल्क के अंदर लेकिन यह बात अकसर देखने में आए कि बावजूद इसके के दोनों एक दूसरे के इतहादी भी रहे लेकिन जो ट्रस्ट डेफिसिट रहा हुआ और पाकिस्तान ने खितम हुआ वो लोग जो तुम को पैसे दे कर तुम से काम कर रहे थे वो हमेशा जाते हैं कि तुम दूगला बन कर रहे हो लेकिन चुकि उनका लाज़र अब्जेक्टिव था उनको अफ़काने सामें तुमसे काम लेना था और जब तक वो काम हो रहा था उससर के खिलाफ लड़ाई करके उससर वा तोड़ने वाला काम वो तुम कर रहे थे तो उन्हांने तुमारे नुकलर पोगर्म से भी आखेम हो दी लेकिन जैसे ह वो खतम हुआ तो प्रसला रामेंट मिंट आ गया यही हुआ था ना तो बेसिकली वो एक पर्टिकुलर टाइम के लिए आपके यहां से जो प्रेजेंशन उस टाइम पे एक आता था ओर्डिनेंस की हम भी उन्हों प्रेजिदेंट सटिस्फाइड है सटिस्फेक्टिन का इसलिए उनको मालम था कि यह बना रहे हैं मगर उनके लिए अबजिक्टिव बड़ा यह था कि सोवीतिन नों तोड़ना है अव्गरिसान से निकालना है उनको that is it तब तक के लिए तुम जो कुछ कर रहे थे तुम्हारे ऑनओडिटेड बिल पास हो रहे थे तुम्हारे प इस गिविंग रही अमरीका के हवाले से, कि अमरीका ने पाक्सतान को अपने माकसद के लिए तो इस्तमाल किया, लेकिन वक्त आने पर पाक्सतान को उन्होंने डिच भी किया। मतलब राइट फम जिया उलहक तो मुशर्रफ खाते चले आ रहे थे, तो ऐसे में आप मतलब हमें दोस्ती भी चाहिए, दोस्ती का तमगा भी चाहिए, साथ भी पैसे भी चाहिए, और फिर जब जोरुत पर जाए तो तो महाई वहत करने भी आओ, उसी तरह से जैसे सुदी कर कि अग्जामपल क्लेरली जब फॉर्मर्स सोविट यूनियन ने अफगानस्तान की इन्वेशन की थी नाइटिन से जो रूसी अफ़ाज हैं, उनको डिफीट किया था और जब उनको शिकस्त हो गई, जब कोल्ड वार का खात्मा हुआ, तो उसके बाद जब अमरीकी आफ़ कि यहां से निकल गए, उनका इंखिला हुआ, तो उसके फौरी बाद पाकिस्तान की उपर जो बुष्ट सीनियर की इन्पिजामियाती 1991 में एक प्रेसलर अमेंडमेंट आई जिसमें पाकिस्तान पर हर तरह की जो अब को मैं याद दिलाता हूँ, उस समय पर इनकी आईस है क एड़ा करते थे हमीद गुल, और वो बैठकर बड़े चैंस है कहा करते थे, अफगानिस्तान बहाना है, पाकिस्तान निशाना है, यह उनका डालग अफगानिस्तान बहाना है, पाकिस्तान निशाना है, यह सोवित यूनियन की जो पाजे है, वो हमारे गरम पानियों तकान पूतिन को तुम बलाने लिए तरस गए वो पूतिन आस तक पाकिसान नहीं आया तो आप जड़ा देखें नहीं कि यह चर्चा कहां चले और यह चले हैं दुनिया को दोगला बताने नहीं क्या बात है मिलिट्री एसिस्टंस है पाबंदी आयत कर दी गई और उसकी वज़ा जहीं बताएगी कि पाकिस्तान सीक्रिट्ली जो नुक्लियर वैपन्स प्रोग्रम है वो परसू कर रहा हलाके इंट्रेस्टिंग्ली यह इस चीज़ें आप रैकॉर्पे माजूद है कि जब अमरीका को जरूरत थी दौर में भी जारी रहा और अमरीका को यह चीज़ें पता थी लेकिन अमरीका को क्यूंके पाकिस्तान की जरूरत थी रखी और पाकिस्तान को नुक्लियर प्रोग्रम परसू करने दिया See, see, मान रहे हैं न, खुद मान रहे हैं, अब ज़रा सोचिए, एक मल्क जो चोरी से nuclear program develop कर रहा हो, उस partner को धोखा देते हुए, जिससे पैसे ले रहा है, और फिर आज जिस बात कॉंसीर कर रहा है, तो ज़रा सोचिए, दोगलापन कौन कर रहा था, तुम, खुद अपने रहे हैं, हम देख रहे हैं, जब उसका मौका आया, तो उन्हें उसके बैल लगा दिया, आपको लेकर, वो अलग बात है कि आपने उसका फाइदा भी उठाया, और 91 में चाहे आपको प्रेसलर अवेंडमेंट लगा, लेकिन 98 में आके आपने फिर वो किये, जो 99 में, जो पाकिस्तान में खतम हो गए तो फिर प्रेसलर अमेंडमेंट आ गई, फिर 1993 में जब बिल्क्लिंड आइद की और पाकिस्तान पर इल्जाम आइद किया कि पाकिस्तान जो मिजाइल टेकनोलोजी है, वो नॉर्थ कोरिया से भी हासल कर रहा है, तो ये एक का होई थी? My apologies, इनकी अपनी प्राइम मिनस्टर, इनकी अपनी प्राइम मिनस्टर, प्राइम मिनस्टर, बेनजीर हुटो, अपने परस्नल बैग में ड्राइंग्स लेकर रहा ही थी, इस लेवल तक चोरिया में है, ये इस किसम की इनकी फत्रत है पाकिस्तान और यूएस और इसी वज़ा से I think because पाकिस्तान का ये हमेशा concern रायद हो कि पाकिस्तान अमरीका के साथ तालुकात को बहुत एमियत देता और उसका एक सुपर पावर है जो international financial institutions हैं अमरीका उन्हें control करता है फिर बहुत से और ऐसे معاملات हैं जिसमें अमरीका की जो importance है उसको ignore भी किया जा सकता तो इसलिए पाकिस्तान हमेशा कोशिश करता है कि अमरीका के साथ तालुकात बेतर रहें या at least खराब ना हूँ but because एक history है दोनों मुदर में जो पाकिस्तान कम असकम अपनी जो पाकिस्तान का जो आधर वायस भी मुश्किल आउकात में पाकिस्तान की मदद की है तो अब में तो बताओ, मैं साधमी को ISPR का अगर एजन न कहूं तो क्या कहूं और क्यों न कहूं आप ज़रा सोचें कि ये वो कह रहा है, मतलब हमको IAEF में तो अमेरिका का इस्तिमाल कर ले नहीं है, लेकिन हमारे को जो हमारी मिलिटरी के लिए जो चोरी शिपेज, हमको माद मि अगर की सी चाइनीज कंपनी पर बैन लगाना है उन्हें लगा दिया, तुम ऐने उसको क्यूंश किया है, वो जाने, वो कमपनी जाने, तुम कहा को परेशान हो, लेकिन प्रोग्रेम क्यों हो रहा है, ये प्रोग्र्रेम इसलिए हो रहा है कि अमेरिकन फ्रिश्य में दो ग और पाकिस्तान के खिलाफ इस तरह की एकदमाद नहीं लेने चाहिए, कि पाकिस्तान completely चाइना के केम्प में चला जाए, लेकिन ये जो steps हैं जो तबातर से अमरीका लेता है, और on and off पाकिस्तान का ज़िडिफाई साल यह अम्रीका के लो कुको शुभात हैं वो डेफिनेट करेंगे अपने जुद्ध हैं कौन माना कर रहा है जो आपको पैसे चाहिए यह भी आप चाहिना से ले लो चाहिना ने सर्फ 600 मिलियन वागने गए थे भी यह महीना पहले लाक मार के बार निगाल दिया कि पहले पहले का हिसाब करो फिर ले हिन्दोसान को बैलरंको चाहिए वर्रा तुष्पार दोखनेगे नहीं और जिसक्षण का चाहिना है वो किसी को दो पैसे ने देता बिना किसी मतलब के तो ऐसा है कि वह तुम्हारे रास्ते को इस्सँआख करना चाहले है अमेरिका पींरिका ने किया का काम करती है वो फाौज नहीं होती है, मरसेनरिग न standard होते हूं गुंडे होती है जो पैसे लेकर फिर होती है प्रफटी ने काम करते हूं यो और कोई काम करते है जो भी उनको काम करने लिए कह जाता है वो करते है तो यह development पी सोचा आपके साथ में शेयर करूँ आपसे इजास्त लेने से पहले ये है वो केस तो दोस्तों मैं आपको जो बताना चाहरा था वो ये कि ज़रा सोचिए कि ये जिस किसम की बात हो रही है यहां पर उसमें उसमें आप अधार आए कि गलत कौन अमेरिका इस सारे केस में ज आप करते रहे हैं अधार आप एक्सपोर्ड करते रहें दुनिया कहीं भी आतंकवाद की घटना हो आतंकबादी का एक कहने कई सिरा जाके आपको कहमें लेगा पाकिस्तान तो अगर भार सरकार जो यह कहती है कि यह टरर फैक्ट्री है तो गलत क्या कहती है वही क्योंकि उस दरसल कोई मतलब नहीं है आप फिर भी वह प्रोग्राम कर रहे हैं और दिखा गया रहा है अमेरिका का दोगलापन और यह धंकी एक धंकी कि हम पूरी तरह है चाइने कम में चले गया है चैने या बड़ा फिंको आई पूछे आ गया फिर चाइने दो रुपय दे रहे गया बुक्तो तो मैं आपको यही जो दोगलापन है दरसल दिखाना चाहता था मित्रो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हालते हैं अग्रे ग्राम में बहुत